सावाजियाद होगा पीछे से ही मिलता भिलती है अपनी पीछ में कमोड़ा जाहिए जिसमय पंपापुर में भगवान राम जा रहे हैं और सुग्रीब को भेजने के लिए जा रहे हैं जान्ठा कोश भरी को तलाव मिली को पंपा भन्या को भनी सदियों से संपंध हमाना रोटी बेटी का कहरा रिस्ता पहने से ही रोजी दोटी का राम जान्ठा में कुपरोग है चेकप ले करून आई जान्ठा कोश वर श्वतार में कुपरोग काईदा है चेकप पाड ले करून आई रहा The grumbles and glows of the thunders with a loud blooming burst of a noise resulting in a shock wave with heavy rain कंटक पथ पर गिरना चड़ना स्वाभाविक है हार जीतना उठ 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 कर हम गिरें उठें फिर उठ उठ कर हम गिरें उठें फिर गुरुता का ही ग्यान चाहिए मा बस यह वरदान चाहिए आप आते रहेंगे हम भी आप यहां आएंगे यह मित्रवत ब्यवहार हमारा बना रहे उन्हें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूं अपने नगर से इतने बुजूर्ग लोगों ने भी यहां पर आकर जो हमारा मान बढ़ाया जितने कार्ड लगता हमने कारिक् दीदियां और दो भाई हैं मेरे पास और तेरा आचारिया बहने हैं इन सब का बहुत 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 धन्यवाद करना चाहते हूं कि अकेले कोई कुछ काम नहीं करता सब्सें मिल जुलकर जो एक आज निभाया है उकर के सांसे कर्षपी से जोता हाई क्वालिटिक पेटेग नगार में कैंडल और लिंदल वाटर ली पिजा ताइम एक है में कुपरोग है तagensे प्रू लें करूट भीलम नहीं जो यान बशुपरीfik словilा omma हेक्रोग काई दा एक है के पहुँ आइड़ पार बनून जे ताडिवेर बदार गंलीन में गुमोर नायान कुर्वा कुबर बठे तर खाथ हितुनान कुबरे कंदगी बठे खुर्षबुत हितुनायान कविता का शिर्षपेर, after hits, they shine Wow, hit by floods Hit by floods, driven and thrown Hit by floods, driven and thrown Rolled by the boulders Peeling them down Falling from the fountains with a scream Falling from the fountains with a scream Rushing ahead with a new adrant beam Birds left their nests Birds left their nests and took flights Passing through furious storms and tides Losing the roost where they strived Learning lessons how to live and survive Birds left their nests and took flights Passing through furious storms and tides Losing the roost where they strived Learning lessons how to live and survive Struggles make us bold Struggles make us bold to realize importance of time with that of life Struggles make us bold to realize importance of time with that of life As the peeled boulders appear fine After numerous hits and falls, they shine After numerous hits and falls, they shine The grumble and glows of the thunders The grumbles and glows of the thunders with a loud blooming rust of a noise The grumbles and glows of the thunders with a loud blooming rust of a noise Resulting in a shockwave with heavy rain Resulting with a shockwave with a heavy rain Even have it to spark again and again Even have it to spark again and again Ghaniwaal Präsident Losing the gem Losing the rồi Losing the niwe Losing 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 Lusting Losing कथा लेक्सुशाथी उटो लेगरामा कथा लेक्सुशाथी उटो लेगरामा हलो माजुआमा अनौ उठो सजादू हलो माजुआमा अनौ उठो सजादू गजल खल्द संती उना कंदरामा गजल खल्द संती उना कंदरामा नदी एक है गगन एक है और एक है अपना ताना वाना कहने को तो देश अलग हो अम लोगों का मन एक है धर्ब एक सा राग एक सा अपना है पिहास एक सा चला आ रहा है यह रिस्ता सिस्टी के आरंब से ऐसे स्रजन हार ने रची धर्दी गुल दस्ते के फुल होजे से सद्यों से संबंद हमारा रोटी बेटी का सद्यों से संबंद हमाना रोटी बेटी का कहरा रिस्ता पहले से ही रोजी बोटी का इमका आले है अपना साजेदार सागर माता खड़ा हुआ है बंकर पहरेदार इनका आले है अपना साजेदार सागर माता खड़ा हुआ है बंतर पहरेदार देवों में भी जोड़े है संप्मंत साथ केदार नाथ से निकल पड़े भोले पहुचे पस्पतिनाथ प्रियातिति गणा के दर्शन से मन मोध भरातन पुलगित है उनकी दमदार उपस्पति से यह सबात वक्ष्या आनन्दित है भर्मन में वो भ्रातित भावे पैगाम प्यार का लाए हैं स्वागत में उनके हमने भी सुगवीत सुमंगल गाए हैं संबंद ज रोठी बेटी के हैं सद्यों सेवह सुमझल संबंद ज रोठी बेटी के हैं सद्यों से ऋह है सुमझल हम मितर राष्ट हुने को कायम रखने को करेंगे यतन पदिल स्मार्ट मीट में तम होना चाहिए सावासिया धोगा पीछे जही मिलते हैं खुछ की पीछ में तम होना चाहिए आपके हाथ को अब उठेंगे इसमार्ट में कहाब भी बना चाहिए साथ है सूर बस कीछ में त मोना चाहिए जम्ना में कच्यारे कच्यारे कच्यार पतुसम खालिया ऊंजेग advising उस मुंपन महार राश चाह्वा गौपन महार राज पाग जुट्ट बेमानूग राज सब जागे, जुट्ट बेमानूग राज सब जागे, खेव दूद में अरारोग यूरिया का नाज पीने पानी पोटल में बंद, बहुत अपर अल फूल दाल, खलदरा कलों पर्जों पंद, अर्जुन नशरी है या, ध इम भुखल मर गया या, रजन मसरी है धार, इम भुखल मर गया और ओ पज़री है, या खुब बज़र देयान? और अपज़री है गणारीग चालक फकल जाग विराजी भशी है, गणारीग चालक फुल पुर्शी कर दूचिंद, ने किसना है, दुरोपतिं पेजर थे साप शबनी खेलने चली बैद बाजी शबनी की बैद इसना इनी चाने शुदा माले चाहिया छन गौल बाल भुट किसा छन सुन लिजे बस दो मिनट भानुभक्त की रामयन सुना रहें बहुत महत्तुन है बस दो मिनट बानुभक्ती रामयन में जस्य मुक्त भई गईंत सबरी सब बात सुनी रामपणी जान्चू आजम रिष्यमू का गिरिमां सुग्रीब भेठ भनी जिसमें पॉंपापुर में भगवान राम जा रहे हैं और शुग्रीब को भेठने के लिए जा रहे हैं जन्ठया कोश भरिको तलाव मिलिगो पंपा भन्या को भनी पंपा पुर एक तालाब था उसका बढ़न है इसे है जन्ठया कोश भरिको तलाव मिलिगो पंपा भन्या को भनी स्रीन्या स्री रगुना थले सबरिले यहो भन्या को भनी बगवान राम के सारव सबली भी जा रही है अब वो तालाब का भढ़न तों है प्रकृति का भढ़न माचा कच्छ पचल रचन कमल को सब गिर्च केसर तहां उस तालाब में उस पंपा कुर में वो केसर ले जब प्रण है पूलो तो पानी कहां दिखता है और आखी लायन जो शिख्याप्रजाइब इसमें उस पानी का बढ़न करें जड़ का उस पंपापुर के जल का बढ़न है उसमें भानुबक्त जी ने किया है उसमें जैसे संत का निर्मल मन होता है वैसे ही इस पंपापुर का जल उसी प्रकार का है मैं आपको सेज करता बाद में सुनाओगा मुझे इतना ही टायम कहने को मिला है बाद में सुनाओगा इक बार जोरदार तालिया धानुभक्त आचारी जी की सुन्दर रामायन की खुछ पंतिया आपके द्वारा यहाँ पर सुनाई गई हम आपका हिर्दय से आभार व्यक्त करते हैं मा बस यह वरदान चाहिये जीवन पथ जो कंटक मय हो विपदाओं का घोर वलय हो जीवन पथ जो कंटक मय हो विपदाओं का घोर वलय हो किन्तो कामना एक यही बस प्रतिपल पग गतिमान चाहिये मा बस यह वरदान चाहिये रास मिले या त्रास मिले वीश्वास मिले या फास मिले रास मिले या त्रास मिले वीश्वास मिले या फास मिले गरजे क्योना काल ही सम्मुख जीवन का अभिमान चाहिए मा बस्यह वरदान चाहिए जीवन के इन संघर्षों में दुख कस्ट के दावानल में तिल तिल कर तन जले न क्यों पर होटों पर मुस्कान चाहिए मा बस्यह वरदान चाहिए मा बस्यह वरदान चाहिए बहुत अच्छी पंगतिया है अच्छी पंगतिया है मेरी हार देश की जय हो स्वार्थ भाव का शणशण शय हो जल जल कर जीवन धूँ जग को बस इतना सम्मान चाहिए मा बस्यह वरदान चाहिए मा बस्यह वरदान चाहिए बहुत अच्छी पंगतिया है रोटी और बेटी का रिष्टा खास था सब कुछ था एक जैसा फिर पता चला कि एक तरफ भारत और दूसरी और नैपाल राष्ट था दोनों तरफ का अभिवादन नमश्कार था वैवाहिक संबंद भी बहुत खास था एक जैसे थे यहां के त्योहार आपस मैं भाई बहन का प्यार था एक दूसरे के प्रती सयोग का भाव था आने जाने में ना वीजा ना कोई काट था इतने मधूर संबंदों से ऐसा लगा ये दो नहीं मानो एकी राष्ट था आज दोनो राष्टे साथ साथ हैं यहां पल बहुती खास है यहां पल बहुती खास है हम सब के द्वारा यहां ना भूले जाने वाला एहसास है धन्यवाद बहुत सुंदर प्रस्थुती एक नवांकुर लेखिका के भाव क्या होते हैं आप समझ सकते हैं और एक अच्छी कविता यहां पर आपने प्रस्थुत की निश्यत रूप से आने वाले समय में इसका परिमार्जन होगा और अथिक अच्छा आप करेंगी और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं निवेदन करूंगा मित्राश नैपाल से गणेश वाहदुर नैपाली एक बार दुरदार तालियू से अभिनेंदे ने हम स्वागत करेंगे मुझे दू प्रस्तोती करना था नियम एक का लग गया है एक से आगे बढ़ना नहीं है मैं डड़ेल्डरा से बिलों करता हूं और आज की संदर्व में ये गजल नहीं है तब भी ये मेरी मात्री बासा का गजल है जो भासा जो संस्कृती जो लोग साहिते हम लोगों का साजा बिरासत है जो हम लोगों को एक बनाता है रास्ट से बड़ा संस्कृती है इसी बज़े से ये कारिक्रम हो रहा है ऐसे संदर्व का ये गजल नहीं है आप लोगों को आप अच्छा मान दीजिएगा सत्य तवल्ले तखड़ी आथी, स्वजानलाई पगड़ी आथी, सत्य तवल्ले तखड़ी आथी, धुर्तनलाई पछाणी राख्या, जाल नबुन्ने मगड़ी आथी, सत्य तवल्ले तखड़ी आथी, मानशनलाई कानुं छेया श्याललाई हकड़ी आथी सत्यतोल्ले तखड़ी आथी ठाव बनावने मानशनले हो निका ठावर गड़ड़ी आथी सत्यतोल्ले तखड़ी आथी सब आपलाई निका बढ़ांचन आपनों कसूर देखदे जगड़ी आथी सत्य तवले तखड़ी आथी स्वजानलाई पगड़ी आथी धन्यबाद नमस्कार आप लोगों के इस फ्रेम की बज़े से यहां ये गजल सुनाने का ये अहमाग्ये ये अंतराष्टी सम्मिलन में अभवाग्ये प्राप्त हुआ आए जग संपूरा को तहें दिल से हार दिक हार दिक आभार पर करकरता हूँ धन्यबाद नमस्कार जए नेपाल जए भारत सांदर प्रसुत एगवा जुर्दार तालिया सांदर गजल गड़ेश बादू नेपाली जी की यहां परती आपका अंदाज बयां बहुत सांदार और इसे क्रम को हम आगे बढ़ाएंगे हमारे बीच में युआ कवित्री अनिता जो सी अनुजी यहां पर है मैं वेदन करूंगा कि करपे मज़ पर आए और अपनी कविता यहां पर प्रसुत करेंगी बहुत बहुत धनिवाद आप सभी को मेरा प्रणाम और बड़े भाई संचालक मौदर लली सौरे दाने मना कर तक है भूमिका बादने से तो मैं चंद पंक्तियां से सुरू करना चाहूंगी भूमिका आप स्वयम बाद लीजेगा तो मिले हैं आज हम तो बहार आएगी सुनहरे पलो की यह साम फुहार लाएगी किस्मत से ही बनते हैं कुछ ऐसे ले में जब लोग अलग-अलग लेकिन सब मन सब के मिलते हैं जब लोग सब अलग अलग लेकिन मन सब की मिलते हैं निवाद अब मैं अपनी कविता सुरू करूँगी एक साम की बाते हैं इसकी भूमी का आप खुद बात लिजेगा तो मैं सुरू करते हूँ तो सुरी जब धलने को था चंदर रोशन होने को था पक्षी सवेरा ढूट रहे थे मेग दबे पाउं नभ में हौले सी फैल रहे थे पहाड गुन गुना रहे थे पवन राख सुना रहे थे मैं बैठी हाथ पर हाथ धरे यह देख एक प्रफुलिक मंद मुस्कान में थी मेरे प्रफुलिक मंद क्यों बेवजा गर्वित है तब मैंने मंद मुस्कान साथ लेकर नजरें में से जुका कर कहा मैं भी हूँ इस मंदल की टिम टिम का एक सितारा मैं भी हूँ इस जग की मंजिलों की राहों की एक राही मैं भी हूँ जाना मुझे भी है कुछ दूर पाना मुझे भी है थोड़ा कुछ इस बारिस की रिम जिम मैं एक अश्क मेरा भी है इन चिडियों क कि चहए चहाट में एक स्वर मेरा भी है न दिख रही मगर इस उड़ती धूल का एक कन मैं भी हूँ किसी की उम्मिदों की एक उम्दा आश मैं भी हूँ इस दुनिया के मेलों का एक शुंदर नजारा मैं भी हूँ बस यही वजय है इस प्रफुलिक प्रकरति के रंग में एक डाशोड़ा में करना चाहूंगा क्रश्ण सिंघ पेला जी के लिए अब मैं अम बनात्रित करणा चाहूंगा नैपाल के सप्रसेद लेख क्रश्ण सिंघ पेला जी धुक्न उत्ताब्स न्युक्त पोप्सक आपकोसि réussi लेखके एक कुप लुबस मेरो अपी हिमाल हेरी जा ले देखकर जा तपीं माल dat डैड़ा natt ने इस न कटी रुबस मेरो अपी हिमाल रेजर सिती शिरानुमी भशय शै को करद ना शहे रिआ Pocket पन्त जशहित शुर्ज उदावन यह उन मेरो फुदूर पश्मा निपाल ओर भी निणि आभारी आप कफल अठन्नी मोषंवी केला दाड़ी मुंचूक काफल अठन्नी मोषंवी केला दाड़ी मुंचूक मुझीया तो किर मडां को कमाल हे रिजा कतीर उबस मेरो अपी हिमाल हे रिजा यो य lizard Freeze एका आने के छिए निमंत्रन है आईना वो भुठा गया है मुझे बाबुने अब भुमिका ऐसी बांदे से परसंशा के फूल बांदे तारिके तो एक हिंदी गजल तो बनती है आईना वो दिखा गया है मुझे मेरी हस्ती बता गया है मुझे आईना वो दिखा गया है मुझे मेरी हस्ती बता गया है मुझे इससे पहले कि मैं जुबा खोलूं कोई खंजर चुभा गया है मुझे पीछे से खंजर चुभा गया है मुझे जैसे पिस्टॉल लगा दें जुबा खोली तो खबरदाद इससे पहले कि मैं जुबा खोलूं कोई खंजर चुभा गया है मुझे कल से मेरा वजूद क्या होगा कल से मेरा वजूद क्या होगा खौफ अंदर ही खा गया है मुझे मैं कई फाइलों का राज हूँ मैं कई फाइलों का राज हूँ वो है शातिर तबा गया है मुझे मैं कई फाइलों का राज हूँ वो है सातिर दबा गया है मुझे ना करूं जर्व है करूं जिल्लत काम ऐसा दिया गया है मुझे जो भी देखा मैं कह नहीं सकता ऐसा ही कुछ कहा गया है मुझे जो भी देखा मैं कह नहीं सकता ऐसा ही कुछ कहा गया है मुझे अब क्या करें बोल नहीं सकते ऐसा ही कहा गया है तो जो भी देखा मैं कह नहीं सकता ऐसा ही कुछ कहा गया है मुझे दर्द दिल में ही दफन कर डाला यू मुकमल किया गया है मुझे यूं मुकम्मल किया गया है मुझे, बन के रास्ता मैं इंतजार करूँ, शबर करना तो आ गया है मुझे अब ये लाइन कहते कहते मैं ये भी बता दूँ कि अपन बुक्स अउनलाइन एक अउनलाइन प्लेट्फॉम है वहाँ पर आप अपना आईडी उकर के मनलब लोगिन कर सकते हैं, अपनी रचनाई रख सकते हैं और वहाँ पर ओनलाइन गजल मुसाहिरा भी चलता है ये तरही मुसाहिरा, तो वहाँ पर एक लाइन दी गए थी, शबर करना तो आ गया है मुझे इसलिए ये बन के रास्ता में इंतजार करूँ, सबर करना तो आ गया है मुझे अब कभी हो न पाउंगा रोशन, इसकदर वो पुझा गया है मुझे है नहीं याद नाम तक अपना, है नहीं याद नाम तक अपना वो सयम में मिला आ गया है मुझे, आईना वो दिखा गया है मुझे मेरी हस्ती बता गया है मुझे भन्यवाद सांदारिगो जुर्दाय तालिया, क्रिस्म सिंग पेला जी के लिए हस्ती मेरी वह बता गया है मुझे क्या वात है बहुत संदर नैपाली और हिंदी गजलें आपने यहाँ पर सुनाई और बहुत संदर प्रस्तुती कभी कभी नीरज ने कहा कि आत्मा के संदरिय का मेरा निवेदन होगा की किरपया सिनियर सिक्रिजन वेलफेर सुसाइटी के जो अत्यक्जी है किरपया बैठें कोगी अभी आपका सम्मान भी होना है बस कुछ थोड़ी देर पास साथ मिनट एक दो कभीयों को हम और सुनलें कभी होना सौभाग्य निश्चित रूप से जो कभी होते हैं और सौभाग्य साली होते हैं और सौभाग्य साली लोगों के मुख से सुनी गई बात है निश्चित रूप से एक आसीश के रूप में हम सभी को आश्रिवात पदान करती है इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए युगा कर वित्रे यासा सौन जी हमारे बीच में पस्तित हैं सम्मानित मंच और यहां बैठे सबी विद्व जनुका मैं तहे जिन से शुक्रिया करती हूं और अभिननन करती हूं प्रणाम करती हूं अपनी रचना सुनाने से पहले मैं आप सब दो लाइने रखूंगी बाजार में कट पुतलियों का तमाशा है यारग बाजार में कट पुतलियों का तमाशा है यारग चलो बिश्मिल्ला कराएंगे उसकी नुमाईश का शोर्बा पीनी को बड़ी भारी भीड है चलो हम भी मैंखाना देखाएंगे बहुत दिनों से कानों में धमाके नहीं सुने बहुत दिनों से कानों में धमाके नहीं सुने चलो हम भी आतिशे बाजार जाएंगे इसके आगे तेरे तमाशे से यार मेरी जान पे बनाई है कौन तुझे शह देता है मेरा जिगर जलाने को रचना यूँ है बस इतने ना आप तो सवाल कीजी बस इतने ना आप तो सवाल कीजीए बिमार है हम कुछ तो खयाल कीजीए बिमार है हम कुछ तो खयाल कीजीए लोगे क्या जान अभी भी हमारी लोगे क्या जान अभी भी हमारी बकरी की तरह नई हलाल कीजीए जिस्म को होंसलों की है दरकार जिस्म को होंसलों की है दरकार हुजूर अब तो न ऐसे बवाल कीजिए हम रहे न रहे क्या फर्क पड़ता है छोड़िये अब ऐसे तो न मलाल कीजिए खुजबुएं चमन में महकती रहें हर तरह के फूल अब तो बहाल कीजिए हर दुख दर्द मिट जाए जहां से अब मेरे मौला खुश तो अब कमाल कीजिए हर आदमी यहां अब फरिस्ता लगे हर आदमी अब यहां फरिस्ता लगे अपने हुनर का खुश तो जमाल कीजिए बस इतने नाप तो सवाल कीजिए भिमार है हम खुश तो खयाल कीजिए बहुत धन्यवाद सांदार कविता पार्ट यहां पर दिवी के द्वारा इसी क्रम को आगे बलाते हुए कैलास कुमार फांडे जी हमारे बीच माँ पस्तित है और फिर हमारे बुजर्गी यहां पर उनका भी संबान होना है जन्यवाद स्वंचालब जीओ शरबर्तम यहां रुशपय मां नोमन सा रशनदाई आर्टिक आभार गित्त करना चांचो अंवरो मेरो कभिता क्रिक्ति आज यई कारी जी बिमोचन वयको यहू एक लबब्ब्बको देश में बिमोचन वयको चा शका लागी मां आभार मेत्त कर दाई तेहीं एक्लब्ब्ब्ब्ब्ब्बills को कविता संग्रवाट योटा कविता बाचन गर्ण गर्ण बैरेकोशु एक लव्व्वे को देश मा एक लव्वे को देश मा हरेक दिन काटिन चा शिच्चे को बोडियाउला गुरु पूर बंदै दच्छेना माच्छन ब्रह्मा विष्णु महेश भनियेका गुरु पुरुभाग्रहीर स्वार्थी बंचन गुरु को हेर्ने नजर दिने शिच्च्या बोन्ने भाशार मालने दच्छेना शिच्चे इच्चे फरक हुँँच एक लव्व्वेको देश मा हरेक दिन काटिन चा शिच्चे को बुडियाउला एक लव्वेको देश मा साशक अंधा हुँँच जहां नयाएपनी अंदोंच शत्ते आखा भएका द्रोणा चाड़ी हरू अंधाकै भाती हरियो मात्र देख्छन सौर्य पराक्रम को शिरो छेदन गरिंच शीर काटियेका निर्त बर्बरिक मात्र सत्ते देख्छन सद्म रूपमा बीरता को कुंडल कबस होशिंच निरीह अभी मन्यो मात्य एकरो खनी एको अभद्रक पुर्वत्ता बहात्तुरी मानेंच यहां अधिकारलाई आगो लगाईंच लाच्छ्या गरिहमा राखे जहां सल कपडले सत्ता को पाशा पलताईंच कयो कन्यारू पटक-पटक बलत्किर्थ हुंचिन पहिचान नपायका शूत्पुत्र जन्मेंचन हरेको हेराई माँ छल चा अरेको भुजाई माँ कपड चा हरेको भाब माँ श्वार्च चा हरेको मन माँ दम्भर अहंकार चा एकलभ्यको देश एकलभ्यको देश जहां देखी शोर्ग नजिक चा जहां देखी शर्ग नजिक छ, अस्तिनापुर टाडा छ, जहां देखी गुरुकुल नजिक छ, गुरु टाडा छ, जहां धंग्ष सजिलो छ, निर्मान कठीन छ, जहां भावात्मक भक्तिकम काम गर छ, इस्तुल एथार्थ भतकाईन छ, र पवरकी हात काटीन छ, जहां नार प्राइन भेटन सजिलो छा नर भेटन गारो छा एक लब्वे को देश। जहां सक्ती स्वार्थका लागी मानवत्ता लागी बंधत राखी आधुनेक भिश्म हरू पर्टिग्या बबत अबाख रहंचन पुजनी एक लब्वे चेतना तिरस्कीर्थ हुनच दुरियोधन दुश्चाशन को रजगज रहंचा निरंतर बीनाश हुनचा कुरुचेत्र को बीनाश एक लब्वे को देश्मा केलास कुमार पांडे जी ने बहुती सांदार और मर्मर को इसफर्ष करने वाली कविता यहांपर प्रस्तुत की है तो एक बुजर के सुबे से हमारे पीच में हैं वो भी आप लगों के साथ पिदा लेंगे तो मैं उनी को कविता पार्ट के लिए आमंत्रित करना चाहूँगा हमारे पीच में धर्मानन पंजी यहां पर पस्तित है एक बार जुड़दार तालियों से सबसे पहले आपकी जिग्यां साथ ले गुमानी की चार लाएने सुनाना चाहता हूँ आटा को रोट हो कनिक मड़ो को होसा गया लून हो घर को घ्यू आंगुले को बुटन सुन या दे लटो क्यों न हो यूना मैन प्रभात घाम देली में या ब्याल को तैल हो घर की शेनी सुजात हो लाटी गिंगरी जसले हो ज़्यादा नहीं सुनाओगा टायम नहीं दे रहे हैं अब मैं सीरे अपनी कविता में आता हूँ यह कविता जो है कहां से ली गई है चारवाग का एक शिद्धान्त है यावत जीवे पुषम जीवे रणम करत्वा घरतम पीवे भश्मी भूतर से देयाख्या पुनरा अगमनम कुता यह भश्मी भूत शरीर कहां से आएगा दुबारा इसका उत्तर दे रहा है यह कभी जो है कभी है यह किना भाने किना भाने यो जीवन आउंदेन पर केरा किना भाने किना भाने यो दीन आउंदेन पर केरा किना भाने यो दीन आउंदेन पर केरा काली रात बिटे पछी भिहान आउंछकी काली रात ये प्रस्ट फुठा जा रहा है काली रात बिटे पछी बिहान आउं छकी काली रात बिटे पछी बिहान आउं छकी डाना को वो कालो काटो उज्या डाना को वो कालो काटो वो रालो आउं छकी डाना को तालो ताटी वो रालो आउंचकी ये प्रस्टा है आपके पास अब इसका उत्तर है देखे इसका उत्तर है अकाल दिन बिटे पची सुकाल आउंचनी अकाल दिन बिटे पची सुकाल आउंचनी निश्कित ही आता है अकाल बीद गया शुकाल जिरूरा का है अकाल दिन बीटे पची शुकाल आउंचनी लुगी-लुगी माग काटी बसंत आउंचनी ये लुग-लुगी सब दे नेपाली के बोलपड़ी कभी हुए हैं लेखना तोड़े उनकी कविटा की दोड़ायन सुनाता हूं यो महिना माग थियो बिहान पक्रमा पालो परेको थियो महिना माग थियो मा का मेना था सुबा का वड़ था महिना माग थियो बिहान पक्रमा पालो परेको थियो एक भुण आद्मी काम्यो लुग-लुग तियो गरीब विचरा तैस्मा दयागर्चको अब है क्या हमारे लिख्षिक्ष्या क्या है? पुर्खा को भने को कुरा जो स्यादे कहते आये हैं पुर्खा को भने को कुरा सदा मना ल्याओ भलो गरी भलो उंचा सदा मन में राका बलो गरी भलो उंचा सदा मन में ल्याओ ये कीन भाने यो दीन आउदे न फरकेरा कीन भाने यो दीन आउदे न फरकेरा निराचा को कुरा कैले मन मना ल्याओ लू परमा प्रभु को मन मा राकी अघाली बढ़ जाने कीन भाने यो दीन आउदे न फरकेरा कीन भाने यो दीन आउदे न फरकेरा हम रूहेंगे लूदे लूदे न फरकेरा मिटी है तो पल भर में विखर जाएंगे हम लोग खुश्बू है तो हर दार को महकाएंगे हम लोग हम रुह इस सफर हैं हमें नामों से न पहचान कल किसी और नाम से आजाएंगे हम लोग यही एक है कि यह दिन फिर लोट करके आएंगे जैसा कि आपने कहा और हम आपको आमत्रिप करते हैं कर दुरदार तानिया उसाद उसी जी के लिए वो अपनी प्रस्तुति लेंकर के आपर आ रहे हैं और इसके बाद भारत से लक्ष्मी आरिया जितन यहां रहेंगी वो अपन किताब से मोबद तो हमने बेपना किया है मोबद तो हमने बेपना किया है एक दिल था पास आपको दिया है जब दर्द होती है हम दर्द बन जाते है इसी लिए तो आशों को हर पल पिया है मोबद तो हमने बेपना किया है आतिक आवाद, हमने भी दो गजल लाए थे, पर हम समय के पावन्दी से एक गजल बाचंका में, ए नेपाली में स्वीकारी है, तिमी संग जोडियेर जीवन्छा, इस पर सले खुशी दियेर जीवन्छा, अंजुलिमा भरेका याद हरू, रिदयमा पोखियेर जीवन्छा, तिमी संग जोडियेर जीवन्छा, कईयों सपना हरू, कईयों सपना हरू हराए शिरानीमा, पईयों सपना हरू हराए सिरणिमा आशु हरू पईयों पिये र जिवन छ तिमी संग जोडिये र जिवन छ एकलेई हिर्दा अथारा कल्ली हरूमा पर पतै तिमी उभी एर जिवन छो तिमी संग जोडियेर जिवन्छा तिमी ले पोखे का थोरे थोरे प्रेम ले जिन्दगियो रंगियेर जिवन्छा मा अंतिम सेर माझू त्यो चाती भित्र धड़कीने वुटू संगा त्यो चाती भित्र धड़कीने वुटू संगा केही पल साथ धड़कीयेर जिवन्छा तिमी संग जोडियेर जिवन्छा इस पर सले खुशी दियेर जिवन्छा धन्यवाद बहर संदर्पस्तिगवा गुर्दार तारिया सांदार कभित्रा गजल और अंदाजी वैया भी किल्कुल सांदार उसा जोसी जी का हार्दिक धन्यवार और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हमारे बीच मैं सामाजिक सरुकारों से जुड़ा हुआ लेखती है और लगातार आपकी लेखिनी चलती रहती है कभी कैसे होते हैं कमिता संग्रह की लेखी का लक्षमी आर्याजी से मैंने भी इतर करना चाहूँगा कि क्रिप्या मंच कराएंगी और अपना कमिता पार्ट करेंगी वर्जुर्दाय तालिया लक्षमी आर्याजी के लिए करिश्ट कभीति के लिए पितरागर जनपकी हम अबिद्र करते हैं मैंने सर दुना, आखों को बिचकाया, अरे जनाख, ये तो पूजा है, भजन है, इश्वर को पाने की लगन है, तो पूजा है, भजन है, इश्वर को पाने की लगन है, कस्तूरे को ढूणने का प्रियास है, दिन में तारे दिखाएगा, रात पर सो न पाएगा, दूसरों के दुख रुलाएंगे, बेकार भटकते जाओगे, क्या करोगे जो वापस नहीं आओगे, ये साधना है विश्व दया करुणा में इसका आवास है, खुशी में भी यहर उलाएगी, दुख में सुख के प्रियासरत नजर आएगी, समाज राष्ट बदलना इसका प्रियास है, अनीती अत्याचार, व्याभिचार, भुणा बरताओ, भेद बाओ, जादू टोना, ठगी का खिलोना, जारपा बेरोजगारी, महा मारी, महता बाद, खेत खलियान, मा की करुणा, करण की पुकार, सीता का हाहाकार, द्रोप्ती की चीतकार, नोनिहानों का देश पर बरिदान, सब कवी के कानों में, शीशा और आखों में जब दुहां बोल देती है, कवी की कलम उस वक्त सब बोल देती ह यदि ऐसा कश्ट सहप आओगे तो खुद का विदा करने लग जाओगे वैसे भी जनाब ये कोई खेल नहीं इशुर ये बर्दान है ये सब को कहां मिलता है कि नेवले की गोद में भी साप पलता है धर्म्यवाद सांदार ये नेवले की गोद में भी साप पलता है बहुत सांदार बहुत संदर पंक्तियां बास्तों में कविता कहना और कविता पढ़ना जितना आसान है कविता लिखना और कविता जीना उतना ही कठिन है और कविताच जीने वाले लोगों ऐसे बहुत च्छत लोग देखे जाते हैं स्री गवेश पंतमीर बंजु जी सुपरसित कवी लेखक सहितकार नर्पार समर भीजी बहुत बहुत तन्यवाद नंद परवत से नंद परवत से काक किदी तक फैली है ये धर्ती रिशिमुनियों ने लिखी वई है बेद पुराणों में अर्ती पुन्य भुमी में संकर के संद गौरा माता रहती है गंगा भागा धौली काली पुन्य नती जो बहती है मिर्त संजीवन यार्षा कुमबा मिर्त संजीवन यार्षा कुमबा शिला जीत पथर है मिद्ध संजीवनी अक्षा कुंबा सिलाचीत पत्थर है हीम किरी परवद के चोटी और सदियों के घर है वाँ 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 संदर हीम किरी परवद के चोटी और सदियों के घर है सुंदर लगती है क्या सुंदर सुंदर लगती है क्या सुंदर मिर्ग सावत की गस्ती सुन्दर लगती है क्या सुन्दर मिर्ग सावत की गस्ती कोई अलगाती मैं सुनता हूँ वाहर क्या ये मस्ती कोई अलगाती मैं सुनता हूँ वाहर क्या ये मस्ती गोरा आँठू गोरा आँठू बीशू फागू उलके मैं माघी त्या गोरा आँठू बीशू फागू उलके माघी त्या थाग सबुन जागर मांगल थाग सबुन जागर मांगल से थाइला हुआ एक्या मानस्तंडगी इस पवित्र गुमिको भार्दिक नमाल करते हुए अब मैं डूटेली भासागे एक प्रदब सुना कामू कभिराजे कासन बश बश खान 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 बश बसी बस खंवया उठ्ठें किज़ोच्छ दालिमा कालो देखिये गया फॉठ्टें के जो अधर है शो होसक है शो होसक है बिलो केदार ग्याग जनी जा शो हुच है बिलो केदार ग्याग जनी मूख शोव मुषर है बिल्लो के नार गया जनी मूख मुषरे ओगियो चुटाएं के जर्णा बशी पाइस खान पाई आई आई आए उटाएं के जर्णा जड़ बार इकोंदो बढ़ना न जड़ बारी कोंदो बढ़ना पड़ना यह हतन अपड़ना यह पाई जोडेले या अकुते ल्हां है जोडेता है जोडेले जोडेश कानौना सुधिटा जोडेले जोडेश के थब थागे थगे ठागी पांख लागी अज्गास हो उलिगया बशा है थे थागे आगी अज्गास हो उलिगया बशा है बोयमने हमाने ही अपुरें है कृट्वचाだ कर दो कर दो कि अरेड़ का अवार की रचानगे मैं और रचा हिए ट्र смотреть को उत्त के लिए कि दली दां फल्या चामल भाय पुछा गिरेको थैंबर मारी गौण चुट्टाई की जल्ला बशी बशी खन पया उठ्टाई की ज़र डाल में खालो देखी गया उठ्टाई की ज़र रपर आज देखिना मन हाथिर ओडिनम्न देने वागा बहुत सांदार प्रस्तिवर जुड़दार दानिया स्रीमान रमेजबन मीतबंदु जी के लिए हमारे भारत के व्यंग कभी प्रकास संजोसी सूल जी बड़े दात दे रहे थे तो क्या जरूरत है क्या नहीं है थोड़ी देर में बताएंगे आपको तो मैं सिक्रम को आगे ब बेदन करना चाहूंगा क्या मंच पनाएंगा जोड़दार तानिया पूर्वसानिक रहे हैं हम सभी के प्रेवराना फ्रोथ स्रीवान कोविच सिंग बेश्टिए के दन्यबाद सार्थ आप सभी को अज़िए करते हुए मैं कुमावनी भाष में सुनों या एक कान भोलत अठालों प्रसित्यों जो तो मैं जो पहाड़ी मैं जो पहाड़ी मेरे खेत खल्यान पहाड़ी मैं जो पहाड़ी मेरे खेत खल्यान पहाड़ी मैं हूँ पहाड़ी मेरे गुरू बल्द पहाड़ी जुवा पहाड़ी हलूडों पहाड़ी हलो पहाड़ी अखो पहाड़ी ठालों पहाड़ी कूण पहाड़ी न्या पहाड़ी पत पहाड़ी मैं चोट पाणी मेरा खेत खलियान पाहडी नोल पाहडी, शुची क्या ने तारा पाहडी पानी कहा है भरनूर आब पानी पलेर ले पाहडी मर्दों, मढवा पहाड़ी, जड़वा पहाड़ी, जोँ पहाड़ी, कलोपाड़ी, गोथ पहाड़ी, गुरूण पहाड़ी, यो अनाजून का वर्म जोड़ी, किलाइगे हम व्यार बड़े सब दाला थनो गें ने, गुषाब यहां गुषाब था, काफल पाड़, कोखाल इजाल पाड़, कोखाल किरमोड पाड़, और फूल प्यान आद उचेता मैं भुनार बुरुजा का पोड़ पाड़, बुरुज का जूस भी बड़ा, अच्छा होता है, छुमा पाड़, छुमा का लड़ पाड़, बूखाल फीज, कोण पाड़, कोण आप उनने, तिरी कोह पाड़, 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 बाजरो पाय, नारिंग पाई मार्टा पाई नारो नारो एक अनारो मदुर्पू उल्या रहेंगी हो पाई आप घीबनों ये चाड़ी दूत पिरों ये गड़वा पाई हमारा पाई को और खाड़ भूल भूल मढवा उल्या पाई ने देगी हो हमारे देविदेवता पाई हमारे पूरवन पाई हमारे गाड़ गजरप पाई और हमारे चांद और सुरांदे पाई तुम मनो ना मनो ये बात है, आजकल आप प्लेन्स पे रहोगे ना साथ सूरज नहीं दिखाए देता है, और यहाँ पहाड़ों में उस सूरज का आणन दे ले करेंगे, आप सब पहाड़ों गों रहे होगी, यहाँ ने कोई चंड़ना हो जारा है, कोई दूर सितने के लिए इस लिए आरा है तो हमारा सूरज ये पाई, हमारा बट पाई , बटो को चाहँ आँ बाँ आज अलार खाय से दून दे के । हमारा बट फेखाय ले को चटदके से पाई , हमारा बट पाई आज भट ये फज़ा कन बड़ी इना गान इस बोल पनाव लोहां पाई पर निए अपर पर खुब कि एपने सार्थ प्राव मेरा अ उन्हां दुट है कि अपने हो जाने किसे वह जो जूना थे कर देले के एदर अवारा क्या है तो तो हो भी फिर जाने कि गिलों में हम सिनन प्लॉटते हैं करके हैं इज अवार दोजने हैं तो कहने का मुल्ला हमारा कौँ बाच्छा खिंद शिन्ना को दो पानी ले पाहाड मैं जो पाहाड, हमार को अगार पाहाड, हमार पान पने पाहाड, तुमने पाहाड या हम ले पाहाड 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 के अभे कविदा एक चरपट पजर गया था, बहुत साथार है कविता गोविन सीन्गी स्ट जी, चनफल और इसे क्रम को आगे बढ़ाते हैं अभी अभी हमारे बीच में साहितिकार, पन्यासकार और कविता के शेत्र में लगाता अथूद कविता है रसने वाले अनेक फिर्टकार्प्यूद की रसना करने वाले प्रपुत्र, साहितिकार शिख्यावी डाक्र प्रभूत मार्प्सोफी जी मारे बीच में पहुंची है, हम आपका अभी हाटी का भिनांदन हैं साहितिकार प्रपुत्र जोड़दार तालियों से, तेवाट जोड़दार तालियां गंगा विस्तिकी लिए क्लिए तूकि मात्र सक्थ की रूप में द गजल खुनाओ, मैं ही कन्फूज हूँ, इसमें से एक गजल में पासन करने जारी हूँ राक्त्री धले पछी, आउचा सवै को बिहा न उस्ताई, मान्छे फरक फरक मानवता को पहिचा न उस्ताई एक अद्रिश्य सक्तिले संसार चलाए मान्छे, लाख्च गितार, रामायन, बाईवल, पुरा न उस्ताई, राक्त्री धले पछी, आउचा सवै को बिहा न उस्ताई, ताड़ी एका मन्जोडन, आउने चाल वाड हरू, ठाणवन, दसाई तिहार क्रिश्मस रमजा न उस्ताई, ठाणवन, दसाई तिहार क्रिश्मस रमजा न उस्ताई, रात्री धले पछी आउचा, समय को बिहा न उस्ताई, मान्चे फरक फरक मानवत्ता को पहिचा न उस्ताई, म उच उनी च भन्ने ब्यर्थाई हुन बक्वा सहरू, म उर्च उनी च भन्ने ब्यर्थाई हुन बक्वा सहरू, नसामा बग्दच रातो रगत हम्रो ज्या न उस्ताई, रात्री धले पछी आउचा, समय को बिहा न उस्ताई, मान्चे फरक फरक मानवत्ता को पहिचा न उस्ताई, मरे पछी मलास बन्चू, तिमी पनी लास बन्चू, जलाओ या कब्रमा सजाओ, होची हा न उस्ताई, रात्री धले पछी आउचा, समय को बिहा न उस्ताई, मान्चे फरक मानवत्ता को पहिचा न उस्ताई, मान्चे फरक फरक मानवत्ता को पहिचा न उस्ताई, जई लिपाद, जई भारत धन्यवार, बहुत सुन्दर, एक बाजुर्दार तालिया, गंगा विष्ट जी के लिए बड़ी पिसिस्ट का विता आपने सुनाई, दीप चौधरी जी हमारे मीश मवपस्तित है, मैं आपका मत्रित करना चांपर इसके बाद, वर्ष्ट को वित्री डाका आनदी जो सीजी ते यारे तो, भन्यवाग सौधरी जी, संसे बड़ी वाद को यह है, कि इस ग्रूप में सब नेपाल से अध्यापन लोग आए हैं, और यहां पर भी अध्यापन लोग हैं, यह बड़ी पुस्ता का बाद है, और मैं अपनी कविता यहां पर सुरू करूं, और नेपाल और हमारे यहां एक जैसी समझ्या है, मैं आज से कुछ साल पहले, चार साल पहले, कि रुपरा सुंदरी मंदिर गया था, तो वहां भी मैंने पलाइन की पीड़ा बहुत देखी, जब मैं नीचे को आ रहा था, तो गां के गां खाली थे, अच्छे अच्छे मकान खाली थे, तो ऐसा ही हमारे य कर दोगें हो, परनलकटी फाड़ा ये पहाल के देखी, नर में बाहँ जोड़ ये था, बानला बानले बाहँ देखी नर्त नहीं पताल घरकुड़ी पाजय गयां पलायन बढ़ते गयो जो बज्यां उले हो गई हर्कां पलायन इस बढ़ियो गौम वाची गयां पुरहाद गौपिनीन बाग भालु सुंगर उन्बेश क्यां बंजर कुड़ी इन सबटे आवाद है क्यां बाग भालु ले अब गौपिनी चड़े वे बाग भालु ले अब गौपिनी जंगल चड़े वे बजारे कलीन में घुमूल आई ज्यां शहरूंक नतीक गौमे रुने लोग और ठुल मेंस वे ज्यां गौरू भैश बाकार पालाइन छोड़े अब मौर्निंग गौप में शड़कून पे कुगर गुमूल आई ज्यां हदता तब ही जब दुसरा घरागर में गंदगी करून आई रहां कभे को मेश गौपिन रहे वे कभे को मेश गौपिन रहे वे खेती वाड़ी दगाणा गौरू बद भैश पालिया है अब दिन्चर्या रोजगार कर्च्या अब शहरून के आवे डिविन्य ब्रांटू का कुगरू कुगरार मों आई रहां लेकिन जो ब्रैंडड़ कुगर्शनों भुग्णना चोर रहे जाए जो और विवाद मालों पड़ से ये ब्रैंड़ कुगर्शन आफुन जनमभार ता यान आती नी दगाण में कुगुर बिरालू कहपी बर्टे मनों लाई रहां आफुन जनमभार ता यान आती नी लेकिन दगाण में कुगुर बिरालू कहपी बर्टे मनों लाई रहां आफुन नंतिनान की तारीफ करी नी करी लेकिन आफुन पालें कुगुर बिरालू इतावरी जरूर करन लाई रहां कुगुर के खांच कश पीछ योता हाई क्वालिटी पेडगरी खांच और ब्यारा माइना बिस्कूट खांच दगाण में आरो और केंगनन और मिन्नल वाटर ले पीछ ताइम टाइम में कुगुरूग हेल्थ चेकप ली करून लाई रहां पस्व अस्पताल में कुगुरूग बकाईदा हेल्थ चेकप कार ली बरून लाई रहां पस्व अस्पताल में कुगुरूग बकाईदा हेल्थ चेकप कार ले बलून लाई रहां गौंक जोग बचीकुछी गुरूबाच्य उन्षब ताडिवेर बजारा गल्लीन में भून लाई रहां गुरू गुबर बटेता भास चितुनान कुकरें गंदगी बठे खुश्बू चितुन लाई रहां दो दिना की देधूद यू सब मिलकवार और एटेम बठे ले लाई रहां दो दिनाएं ते दूज सब मिलक वार और एटेम बठे लेग लाग रहा हूं। कभे जो मढवां रोट खाई शेया। आप योग सब छड़वेर। पिज्जा, मैगी, चौमीन, होटा, केक, खान रहा हूं। बहुत सब्सक्राइब के लिए लगाता हिंदी कुमावनी में एक साथ निखती है। और बहुत अच्छा कहानिया भी आप लिखती है। अच्छा कहानिया भी आप लिखती है। मित्रदेश, नेपाल से पधारे महनुभाव के स्वागत में चंद पंक्तियां पढ़ना चाओंगी। पाकर आमंत्रन भारत का चण मैत्री रथ जो आये हैं। स्वागत में उनके हमने भी लो तोरण द्वार सजाए हैं। प्रियातिति गणों के दर्सन से मन मोद भरातन पुलकित हैं। उनकी दमदार उपस्थिति से यह सभाक अक्ष्या आनन्दित है। भर्मन में ओ भ्रातित भावे पैगाम प्यार का लाए हैं। स्वागत में उनके हमने भी सुबगीत सुमंगल गाए हैं। संबंध जो रोटी बेटी के हैं सदियों से वो हैं सुमदुर। हम मित्र राष्ट उनको कायम रखने को करेंगे यतन प्रतुर। हम चिर अनन्त तक रहे मित्र है विनय यही पर्मेश्वर से। नित रखे मान एक दूजे का मागे यह वर अखिलेश्वर से। पाकर्या मंत्रन भारत का चड़ मेत्री रथ जो आए हैं। स्वागत में उनके हमने वीलो तोरण द्वार सजाए हैं। इस प्रतुर। हैंने वाद लुई का अजाए हैं। वहाद दी बहुत संदर कविता पार्ट यांपर हमारे आमनत्री साहितिकार बंद्रू के स्वागत में आपने जो संदर कविता संदर लई में आपर पड़ी है और वहाँ से भी कविराज भड़ी का वो अपनी कविता लेकर के आ रहे हैं और उसके बाद हम भारत के भड़ी से आपको मिलाएंगे और ले चलेंगे दिले इस भड़ी की कविता की होई अहो प्रेमधे रए घरे सौचरामा अहो प्रेमधे रए घरे सौचरामा बशा लेर नाना थरी पिंजरामा तिमी को कहा के भणी कोई नशोधनू तिमी को कहा के भणी कोई नशोधनू कथा लेक सुषा थी उटो ले गरामा कथा लेक सुषा थी उटो ले गरामा हलो माजवामा अनवठो सजादू हलो माजवामा अनवठो सजादू गजल फल्द संती उना कंदरामा मेर घार बोई तड़ी वियो मा भेट दई नसाया कतई बई तड़ी को मा भेट दई नसाया कतई बई तड़ी को न दिल्ली बरेली न त्योपो खरामा न दिल्ली बरेली न त्योपो खरामा है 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 खोड़ा पर्याष्की ये ंदी मेर इंदी ज्यादा आता है आती नहीं है आता है आती नहीं है आती नहीं बालिक पेक्किया, यहान नहीं हो, आता बाला यहान नहीं हो, आता बाला यहान नहीं हो, इसी संदमें है, आवा पस्यमी जो रशे आरही है, हावा पस्यमी जो रशे आरही है, हमारी फशल तो प्ड़ ले जा रही है, हमारी फशल तो प्ड़ जा रही है, हमारी लवज में कुशे आ रहा है, वो शांश्कृत हिंदी सबी खा रहा है, वो शांश्कृत हिंदी सबी खा रहा है, जो शांश्कार थे वो अटाने चला है, समक पुर्वजों की घटाने चला है, एहे शांश्क भी ज्यान का ओ दिलाता, बुरी मौत की ओ दवाई पिलाता, वो खुद बेद की खो जमें चल रहा है, हमें रूढता का मलं दल रहा है, उलर बाट के पेड़ ले जा रहा है, हमें भी उशी में मजा रहा है, हमें भी उशी में मजा रहा है, हमारी तरफ यूद का बीज बोता, उशी युद में शान तिका दूत होता, पड़ों शी जनों का सोयं कान भरता, जली आग मेते लका काम करता, रखे बंद की बेद के गुई है मंत्र, बड़ाने चले दे शकार्थ तंत्र, शुरच्च्या विवस्ता कि उडती एखिल्दी, बिठाया गया दू दके पास बिल्दी, बिठाया गया दू दके पास बिल्दी… बाहँ बाहँ बाहाँ जाए. बहुत संद्रप्रदेगा दुर्दार था लिया, कभी आज भड़ी के लिए बहुत संद्रप्रस्तूती और इसके बाद मैं इवेजन करना चाहूँ का अजिमान दिने इस भड़ी से दन्यवार संचालक महोदे और उपस्ति कभी गण सुता गण तो मेरे की पुरण कविताच है मैं कुमावनी में काम दख्षाओं और सुरेली में कुमावनी में अलग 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 बली जाएं जी जी और यह बहुत फिलिबाद चाहिक नेपाली है कुमावनी के वरोड नाधिन अलग अंशुची में सामिल छानल अलग यह बीदिन निंपली शाहिती अगर्ड में अवाड छन और मतब कुन मर्थिमं आपके आम अमेरे नेपाली में लेकान सुरूवार्चों कुमावनी तके वरोड माते नठो अंशुची में मुझी नहु जुट्ट बेमानूग राज सब जागे, जुट्ट बेमानूग राज सब जागे, देर भूद में अरारो यूरिया का नाज पीने पानी बोतल में बन्दे, बहुत अकारे फल फूल दाया हुए। अर्जुन नशरी है या दीम भुकल मरिया कोरो पजुदी ब्याद। या खुब पजुद्यान। कोरो पजुदी ब्याद गनारीग चालक ठुल ठुल जाग बिराजी ब्याद। ником के शुकतिक प्रेजी ब्याद। गरनारीग चालक ठुल पॉल ठुल खेल लेचली कि थाटुल ठुल ठुल्सकों क्युद्यान। शुदा माले चाहियें छंग, गवाल बार भुकतिशा छंग, जमना में कच्चार है कच्चार, खतुब संकालिये माग, किसमा, तुने चाहिये, तुने देखने धनिवाद। बहुत संदर कविता एकवाद बढ़ाजा। करता हूं अभिनंदन बंदन और नमन सभी आयोजकूं का करता हूं अभिनंदन हमारे समासे वी अवस्ती जी ने पड़ाया हाथ सभी साहित्तिकारों ने दिया उनका साथ नई पीड़ी को अपने ससकारों से करना है सिंचित ने पीड़ी को अपने ससकारों से करना है सिंचित नेपाल भोया भारत दो मुधेशों की युवा पीड़ी ससकारों से नरहे पंचित नई पीड़ी को अपनी पीड़ी से जोड़कर पास्तात्य संस्कृति को छोड़कर करना है एक नई समास का गठन दोनों देशों के गुद्धिजी नियुँ शैत्तिकारों और कभियों को जोड़कर बनाया है अवस्ति जी ने बहुत बड़ा संगठन टिरास्ति जी ने बहुत बड़ा संगठन है पहली बार अंतरास्टी का भी कोश्ची में आगई आगई बहार आगई बहार सभी आयों लगूंका करता हूं मैं आवार करता हूं मैं आवार धन्यवाद बहुत सांदार कविता यहां पर मत्राजय चंसाली जी ने पड़ी है मैं आमुत्रित करना चाहूँगा प्रकास संज्योसी सूल जी को उसके बाद आधर एकी सोर पाट्टी जी शिर्फ डाक्टर प्रवोत कुमार सुलत्री जी फिर उसके बाद आज के कारिक्रम के अध्यक आप सभी को मैं हमारी नेपाल के मित्र कवियों को मैं करना उजड़ता हूं सभी को तो चाल नहीं देखिए उसके बाद मैं सुरू करूंगा आपनी कविता को कि हाट बीट में दम होना चाहिए और इसमार्ट में दम होना चाहिए हाट बीट में दम होना चाहिए इसमार्ट में दम होना चाहिए सावासिया धोगा पीछे से ही मिलती है अपने पीछ में दम होना चाहिए सावासिया धोगा पीछे से ही मिलते हैं खुद की पीछ में दम होना चाहिए आपके हाटों अब उठेंगे कि परहित में कैचवा भी बना चाह सकता है सूरू बस उस कीट में दम होना चाहिए तो मैं अपरी कल्चा बराता हूँ की रहे काम वो अधूरा जो आज नहीं होता हर महल इस जहां में मुटाज नहीं होता हर महल इस जहां में मुटाज नहीं होता अगर देखिए होंगे न ऐस शायत माबाक इस जगत में होंगे न ऐस शायत माबाक इस जगत में और आज की उन्नति पर जिन्ह नाज नहीं होता अगर देखिए कि हो सबके मन में हसरत कभी कभी क्या है हम लोग राज निजी वालों से वासा कुछ इस्या भी लगते हैं कि वो बड़े-बड़े साधदरों में रहते हैं तो हो dif dönete deport लेकी हर्करणों वाल पंची और अज़ी यहां बाज नहीं होता अज़े बाज नहीं होता हमारे कुर्ष्यक्यम जैसे लोग कि हैं सभी बाज नहीं होते यहां बाज नहीं होता आगी देखिए उत्रा खंडी अक्सर या यूं कहें हिंदुस्तानी अक्सर होते हैं सीधे साथ हिंदुस्तानी यहां किसी के रुख पे नकाब नहीं होता यहां किसी के रुख पे नकाब नहीं होता वही हारता है अक्सर जंग जिन्दगी की आँखों में जिसके कोई भी ख्वाब नहीं होता सब किरे में लाए दे आओंगी धर में पत पर चलना लगता भले कठिन हो अधर्मियों का लंबा यहां राज नहीं होता अब हमारी जो है जो है मारे बंदों है मित्रगण है मेरे कवी गण है उनके यहां पर ने जाली नेपाल के जाली है हमारे नेपार की मित्रों के जारे हैं कवी मित्रों के लिए जबाब हर किसी का है सूल इस जगत में कोई ना आप जैसा कोई ना आप जैसा ला जबाब नहीं होता रहे काम वो अधूरा जो आज नहीं होता हर महल इस जहां में मुमताज नहीं होता सांदार पस्तुती स्रिमान प्रकासन जोसी सूल जी और इसके बाद मैं आदमे किसोर पाटनी जी से निवेदन करूंगा कि वहाँ हैं और अपनी कविता का पाट करेंगे उसके बाद डाक्टर प्रमोत कुमार सौत्वी जी से मेरा निवेदन रहेगा धर्म एकसा राग एकसा अपना है इतिहास एकसा नदी एक है गगन एक है अब एक है अपना ताना वना कहने को दो देश अलग हो हम लोगों का मन एक है धर्म एकसा राग एकसा अपना है इतिहास एकसा चला आ रहा है यह रिस्तार सुष्टी के आरंब से ऐसे चला आ रहा है यह रिस्तार सुष्टी के आरंब से ऐसे स्रजनहार ने रचिये धर्ती गुलगस्ते के फूल हो जैसे चला आ रहा है यह रिस्तार सुष्टी के आरंब से ऐसे सदियों से संबंद हमारा रोटी बेती का गहरा रिस्ता पहले से ही रोजी रोटी का हिमका आलय है अपना साजेदार हिमका आले है अपना साजेदार सागर माथा खड़ा हुआ है बनकर पहरेदार हिमका आले है अपना साजेदार सागर माथा खड़ा हुआ है बनकर पहरेदार देवों ने भी जोड़े है संबंद साथ केदार नाथ से निकल पड़े भोले पहुँचे पस्पतिनाथ राम चंदर जी ने जोड़ा है नाता सियापती बन गए बिधाता ऐसे मदुर विष्टों में कड़वा हट ना हो बने रहे हम प्यार और सथकार हमारी परिपाटी में करता हूं स्रीमान में स्वागत आप सबका इस सोर गाती में दन्यबाद सर मैं डॉक्कर पितांबर वस्ती जी और बहन हमारी बड़ी दीदी रेखा जोसी जी का मैं बहुत-बहुत साथ बात देता हूं आपने ऐसा आउज़न यहां पे किया आप भूरी-भूरी प्रसंद्सा के पात रहें धन्यबाद त्रियम मोरे सांदार प्रस्तुती स्रिमार पाटनी जी भरत और दैपाल के सब्बंदों के बीच में आपने बहुत अच्छा लिखा है और पड़ा है और इसी क्रम को आगे बढाते हैं मैं डाक्टरा प्रमोत कुमार सुत्री जी से निवेधर करूंगा कि वो अपनी कविता पाट इसके बाद हमारे यसस्वी सहितकार लेखा की तिहासकार नैपाल में जो सुदूर अच्छा में पूरो में मुख्यमंत्री रहे है राधन सी दावतियूंगी कविता को भी हम सुनेंगे पलुटिस मेल धन्यवाद संचालक महोदय आधनी मंच और स्रधालू स्रधास्पद स्रोतागर मैं छमाच आऊँगा विद्याले के कुछ कारी ऐसे आ गए थे क्योंकि आज विद्याले कांतिम कारी दिवस था इसके बाद लगवट डेड़ महीने का अवकास है तो मैं जल्दी नहीं आ पाया चल्द पंकियां प्रस्तुत करता हूँ तेरे शहर में आतो गए तेरे शहर में आतो गए फिर भी न मिल पाएंगे तेरे शहर में आतो गए फिर भी न मिल पाएंगे तेरे शहर में आतो गए फिर भी न मिल पाएंगे दरिया के किनारे भी दरिया के किनारे भी प्यासे रह जाएंगे तेरे शहर में आतो गए इक आग का दरिया है ये इश्क सभी कहते एक आग का दरिया है ये इश्क सभी कहते है हम तैर न क्या जाने हम तैर न क्या जाने डूबे उतराएंगे हम तेर न क्या जाने डूबे उत्राएंगे तेरे शहर में आतो गए फिर भी न मिल पाएंगे ख्वाईश है मेरे दिल की दीदारे खुष्ण परी ख्वाईश है मेरे दिल की दीदारे खुष्ण परी ख्वाईश है मेरे दिल की दीदारे खुष्ण परी तेरे हुष्ण की दौलत को हम दिल में बसाएंगे दरिया के किनारे भी प्यासे रह जाएंगे शवनम का इक कत्रा जब गुल पे मचलता है सत रंगी सपनों से गुल्शन को सजाएंगे दरिया के किनारे भी प्यासे रह जाएंगे तेरे शहर में आतो गए फिर भी न मिल पाएंगे हर जुल्म सितम से हम हर जुल्म सितम से हम हस हस के गुजरे हैं दुनिया में शराफत का परचम लहराएंगे दुनिया में शराफत का परचम लहराएंगे दरिया के किनारे भी प्यासे रह जाएंगे कि अलसो है o अ हमते हैं कि अनल जुल्म से हम हर जाएंगे लाएंगे दौनिया है